Hello friends and welcome back to my channel Bengali family in UAE, जहां मैं बात करती हूं यूएई और ट्रैवल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की। तो दोस्तों, यूएई में अभी बहुत लोग मौजूद हैं जिनका विजिट वीज़ा आने ही वाले दो तीन दिनों में एक्सपायर होने वाला है और ऐसे ही नया रूल आ गया है यूएई के अंदर विजिट वीज़ा एक्सटेंशन को लेके कि आपको एग्जिट करना है। तो कुछ लोग बहुत ज़्यादा परेशान है कि अभी आने वाले दिनों में हम कैसे अपना वीज़ा रिन्यू कराएं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी आपको कैसे नया वीज़ा लेना है या वीज़ा एक्सटेंशन जिसको बोलते हैं कैसे करना है, सारी चीज़ें। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक के देखिएगा ताकि पूरा अपडेट आपको पता चल सके। तो दोस्तों, जो लोग यूएई के अंदर मौजूद हैं, विजिट वीज़ा में हैं और उनको वीज़ा एक्सटेंशन करवाना है, तो दो तरीके से वो लोग वीज़ा एक्सटेंशन करवा सकते हैं। दो तरीका है, एक इनसाइड द कंट्री हो जा रहा है और एक है आपको एग्जिट करना पड़ेगा। पहला जो तरीका है, अगर आपका DUBAI का वीज़ा है, सिर्फ मैं बता रही हूँ DUBAI का वीज़ा है, not Abu Dhabi and Sharjah Ajman. अगर आपका DUBAI का विजिट वीज़ा है उसको आपको एक्सटेंड करवाना है और आप लोग नहीं चाहते हैं कि आपको कहीं एग्जिट करना पड़े, तो यहाँ पे बहुत सारे ट्रैवल एजेंट्स हैं जो आपको उसी दिन आपका वीज़ा एक्सटेंड करके दे रहे हैं। हालांकि जो चार्जेस हैं वो अभी बहुत ज़्यादा हाई है, तो ये सब पूरा पूरी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप विदाउट एग्जिट किए। ये जो ऑप्शन है, ये जो लोग ओल्ड एज होते हैं, यानी कि बहुत सारे लोगों के पेरेंट्स यहाँ पे रहते हैं जो लोग एग्जिट नहीं कर सकते, उनके लिए बेटर ऑप्शन यही है। तो इसका जो चार्जेस है वो 2000 से 2500 दिरहम लोग ले रहे हैं, यानी कि जो एजेंसीज हैं वो ले रही हैं और आपका वीज़ा एक्सटेंड हो जा रहा है, आपको कहीं भी एक्सटेंड कर, एग्जिट करना नहीं पड़ रहा है। ये है DUBAI Visa के लिए, सिर्फ और सिर्फ DUBAI Visa, ठीक है, not other Emirates. Second option जो है, हालांकि ये ऑप्शन जो मैंने पहला बताया ये बहुत महंगा ऑप्शन है जो कि हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। जिनके पेरेंट्स यहाँ पे है वो लोग अफोर्ड कर सकते हैं इस चीज़ को, लेकिन जो लोग यहाँ पे जॉब सर्च करने आते हैं, विजिट वीज़ा में आते हैं, वो लोग अब क्या करें, तो उनके उनको बेटर है कि वो लोग सेकेंड ऑप्शन में जाए। बहुत लोग पूछ रहे हैं कि क्या हमको अपने होम कंट्री वापस जाना पड़ेगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप जहाँ से भी हैं, जिस भी कंट्री से हैं, वहाँ पे आपको एग्जिट करना पड़ेगा। आपको सिर्फ यूएई एग्जिट करके दूसरे कंट्री जाना पड़ेगा। ऐसे में भी बहुत सारे पैकेजेस आपको मिल जाते हैं। अगर आप लोग किसी अच्छे ट्रैवल एजेंट के पास जाते हैं, DUBAI में बहुत लोग हैं, बहुत रिलायबल और बहुत मतलब भरोसे वाले भी ट्रैवल एजेंट्स यहाँ पे हैं यूएई के अंदर, ऐसे कोई फ्रॉड्स नहीं होते हैं यूएई के अंदर उतने ट्रैवल एजेंट्स के तरफ से। तो उनके पास अगर जाते हैं तो वो लोग पूरा पैकेज आपको देते हैं। DUBAI से ओमान के लिए बस जाती है, आप लोग ओमान के लिए एग्जिट कर सकते हैं, ओमान से एग्जिट होके फिर आपको आना पड़ेगा। वन डे का पूरा इनका पैकेज रहता है, बस से आपको ले जाया जाता है, वहाँ पे एग्जिट होता है, ओमान का वीज़ा चार्जेस, वहाँ पे बस से ले जाना ले आना, सारी चीज़ें इस पैकेज के अंदर होती है। ये जो पैकेज अभी है मुझे सुनने में आ रहा है 900 से 1200 दिरहम के बीच में आपको मिल जाएगा विथ हर चीज़, मतलब इसके अलावा आपको एक भी पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। इसी अमाउंट के अंदर आपको पूरा आपका ओमान का वीज़ा, आप जो नए वीज़ा में फिर यूएई एंट्री करेंगे उसी दिन जैसे ही अप्रूवल ये लोग पहले से लेके रख लेते हैं, जैसे ही आप लोग एग्जिट करते हैं ये लोग आपका नया वीज़ा यूएई का लगा के दे देते हैं। तो ऐसे सारे प्रोसीजर्स हैं, यहाँ पे ऑप्शंस हैं, इसके लिए आपको अपने होम कंट्री ट्रैवल करने की ज़रूरत नहीं है। ये दो ऑप्शंस है, पहला जो ऑप्शन है वो काफ़ी कॉस्टली है, हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता, इसलिए सेकंड वाले ऑप्शन में जाना बेटर है। जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते वो लोग सेकंड ऑप्शन में जा सकते हैं और ये पैकेज ले सकते हैं ओमान का। और बहुत सारे लोग यहाँ पे अभी यही कर रहे हैं जिनके आने वाले 2-3 दिन में जिनके वीज़ा एक्सपायर हो रहे हैं या जो लोग ग्रेस पीरियड में हैं वो लोग यही ऑप्शन अभी प्रेफर कर रहे हैं कि ओमान जाके उसी दिन वापस आना है, यानी कि वन डे का पूरा रहता है। तो आपको ये चीज़ करना होगा, वन डे का आपको टाइम निकालना होगा और आपको एग्जिट और एंट्री करना होगा। तो गाइज आई होप इस वीडियो में सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। और भी कोई क्वेश्चन हो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.